गाइज आज के इस video में हम सेंटेंस फॉर्मेशन के लिए कुछ advance phrases के बारे में बात करेंगे, कुछ advance structures के बारे में बात करेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं if it keeps on from now on, quietly, not need of, needless to say. तो आज के इस video में हम इन सभी की Meaning के साथ उनके ऊपर रियल लाइफ से रिलेटेड कुछ examples के बारे में बात करेंगे, ताकि इन सभी को आप अपने रियल लाइफ में यूज़ कर पाओ। तो चलिएगा इस video को स्टार्ट करते हैं। तो हमारी फर्स्ट फ्रेज़ है if it keeps on. इसका मतलब होता है अगर ऐसा चलता रहा या फिर अगर ऐसा होता रहा। तो जैसे अगर मैं एग्जांपल के बारे में बात करूं, अगर ऐसा चलता रहा तो मैं तुम्हारे साथ अपना रिश्ता तोड़ दूंगा। If it keeps on I will break up with you. या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं if it keeps on I will break off with you. अगर ऐसा चलता रहा तो वह हमारी मजाक बनाता रहेगा। If it keeps on he'll keep making fun of us. If it keeps on he'll keep making fun of us. अगर ऐसा चलता रहा तो तुम्हें दारू पीने की आदत पड़ जाएगी। If it keeps on you will get into habit of drinking alcohol. If it keeps on you will get into habit of drinking alcohol. अगर ऐसा चलता रहा तो हमारा प्यार ख़त्म हो जाएगा। If it keeps on our love will come to an end. If it keeps on our love will come to an end. अगर ऐसा चलता रहा तो ये सोच सोच कर मैं पागल हो जाऊंगा। If it keeps on I will go mad thinking of it. If it keeps on I will go mad thinking of it. अगली फ्रेज है हमारी फ्रॉम नाउ ऑन. इसका मतलब होता है अब से या फिर आगे से। मतलब फ्यूचर के बारे में बात करते हुए आप बोलते हो कि अब से या फिर आगे से। फ्रॉम नाउ ऑन के बदले आप हेंस फॉर्थ का भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों की Meaning सेम ही होगी। जैसे अगर मैं कुछ examples के बारे में बात करूं, आगे से टाइम पर आना, मतलब आप किसी से कह रहे हो कि आगे से टाइम पर आना, इसकी जगह आप ऐसे भी बोल सकते हो अब से टाइम पर आना। तो आप बोलेंगे from now on come on time, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कम ऑन टाइम हेंस फॉर्थ। आगे से मना मत करना, डोंट रिफ्यूज़ हेंस फॉर्थ, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं don't refuse from now on. आगे से मैं रोज़ प्रैक्टिस करूँगा, मतलब I will practice daily henceforth, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं I will practice daily from now on. आगे से भूलना मत, don't forget from now on, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं डोंट फॉरगेट हेंस फॉर्थ। आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए, such should not be happen from now on, या फिर such should not be happen henceforth. Next हमारा एक वर्ड है क्वाइटली या फिर साइलेंटली। इसका सिंपली मतलब होता है चुपचाप, मतलब शांतिपूर्वक या फिर शांति से। जैसे कुछ examples हैं, चुपचाप क्यों बैठे हो, मतलब शांतिपूर्वक क्यों बैठे हो, तो आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं why are you sitting silently, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं why are you sitting quietly. चुपचाप खा लो, ईट साइलेंटली या फिर ईट क्वाइटली। चुपचाप यहाँ से चले जाओ। Get out of here silently या फिर get out of here quietly. क्या तुम चुपचाप नहीं बैठ सकते? कांट यू सिट साइलेंटली या फिर कांट यू सिट क्वाइटली। अगली फ्रेज़ है नॉट नीड ऑफ समथिंग। इसका मतलब होता है कोई ज़रूरत नहीं। जैसे कुछ एग्जांपल्स हैं, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। I don't any need you. I don't any need you. उसे पैसों की कोई ज़रूरत नहीं है। He doesn't any need of money. He doesn't any need of money. तुम्हें मुझसे मिलने की कोई ज़रूरत नहीं है। You don't any need to meet me. You don't any need to meet me. तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। You don't any need to worry. You don't any need to worry. मुझे तुम जैसे फालतू लोगों की कोई ज़रूरत नहीं है। I don't any need useless people like you. I don't any need useless people like you. Next phrase है नीडलेस टू से। इसका मतलब होता है कहने की ज़रूरत नहीं या फिर कहने की आवश्यकता नहीं। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, कहने की ज़रूरत नहीं, तुम्हें खुद समझ जाना चाहिए। Needless to say you should understand on your own. Needless to say you should understand on your own. कहने की ज़रूरत नहीं, पैसे से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता। या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं, कहने की आवश्यकता नहीं, पैसे से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता। Needless to say everything can't be bought by money. Needless to say everything can't be bought by money. कहने की ज़रूरत नहीं, आजकल मेरा हाथ तंग चल रहा है। या फिर कहने की ज़रूरत नहीं, आजकल मुझे पैसों की समस्या चल रही है। इसके लिए सिंपल आप बोल सकते हैं needless to say I am hard up these days. या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं needless to say I am running out of money these days. कहने की ज़रूरत नहीं, तुम मुझसे कितना प्यार करते हो। Needless to say how much you love me. Needless to say how much you love me. कहने की ज़रूरत नहीं, वो कितनी बातूनी है। Needless to say how talkative she is. Needless to say how talkative she is. तो चलिए गाइस सम अप कर लेते हैं। तो आज के इस video में हमने इनके बारे में बात किया है इफ़ इट कीप्स ऑन, इसका मतलब होता है अगर ऐसा चलता रहा। हैंड्स फोर्थ या फिर फ्रॉम नाउ ऑन, इनका मतलब होता है अब से या फिर आगे से। क्वाइटली, इसका मतलब होता है चुपचाप। नॉट नीड ऑफ समथिंग मतलब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। नीडलेस टू से कहने की आवश्यकता नहीं या फिर कहने की ज़रूरत नहीं। तो गाइज़ अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इन सभी की मीनिंग तो मैंने आपको बता दी है।
इनके ऊपर कुछ एग्जांपल्स के बारे में भी बात किया था। तो मैं चाहता हूँ कि आप इनके ऊपर अपने एक एक सेंटेंस बनाकर मुझे कमेंट करके बताइए, या फिर किसी एक पर भी या फिर किसी दो पर भी बना सकते हैं तो उन पर सेंटेंसेस बनाकर अपने मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आप सारी phrases के ऊपर बना सकते हैं तो आप सबके ऊपर भी बनाकर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। इससे आपकी प्रैक्टिस ही होगी और मुझे भी अच्छा लगेगा।